Rice wine part one में हमने देखा हम मस्ट को किस तरीके से तैयार कर सकते हैं, यानी कि जो ये लिक्विड हमने कंटेनर के अंदर डाल रखा है इसे मस्ट बोला जाता है। इसको कैसे तैयार करना है और तैयार होने के बाद हमें इसे फर्मेंटेशन के लिए किस तरीके से एयर टाइट करके रखना है और उसके बाद हमें डेली एक लकड़ी की कड़छी से इसे मिक्स करना है और दोबारा से एयर टाइट करके फर्मेंटेशन के लिए रख देना है। मिक्स करने के बाद रैप शीट से हम कंटेनर को एयर टाइट कर देते हैं। थोड़ी देर में रैप शीट कार्बन डाइऑक्साइड के प्रेशर से ऊपर की तरफ फूल जाती है, जिसे हमें हथेली से एक बार प्रेस करके कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल देना है। कार्बन डाइऑक्साइड रबर के नीचे से निकलने का रास्ता बना लेगी, उसके बाद वो खुद ब खुद निकलती रहेगी। इससे रैप शीट के फटने के चांस बिल्कुल भी नहीं रहते। rice wine की वीडियो के पहले भाग में आपने यहाँ तक देखा था। अब मुझे सात दिन हो चुके हैं इस वाइन को डेली मिक्स करते हुए। इसे फर्मेंट होते हुए सात दिन कंप्लीट हो चुके हैं। आज आठवां दिन है। आगे का प्रोसेस भी देख लेते हैं। कंटेनर को मैं ले आया हूँ किचन के अंदर और यहाँ पे मैंने एक स्टेरिलाइज कंटेनर और ले लिया है, साथ में एक स्टेरिलाइज कपड़ा भी लिया है। दोस्तों, जो भी चीज़ मैं वाइन के अंदर यूज़ करता हूँ, कोई भी ऐसी चीज़ जो वाइन के कांटेक्ट में आती है उसे मैं स्टेरिलाइज कर लेता हूँ। बार-बार मुझे बताने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए और आप लोगों को भी ये बात समझ जानी चाहिए। जो भी चीज़ आप इस्तेमाल करते हैं उसका स्टेरिलाइज होना बहुत ज़रूरी है। ये एक बहुत ही ज़रूरी हिस्सा है। तो चलो लौटाते हैं अपने वाइन पे। दोस्तों, आज मैं इस वाइन को इस कंटेनर में इस कपड़े की मदद से छान लूँगा और जो ये किशमिश है इसे वाइन से अलग कर दूँगा। किशमिश को मैं बाहर फेंक दूँगा और जो ये खाली लिक्विड है इसको ही कंटेनर में लूँगा। इस मस्ट को छान कर किशमिश को अलग नहीं करता तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी, लेकिन हमें इसको छान लेना चाहिए क्योंकि तकरीबन हम वाइन फ्रूट से बनाते हैं जिनके अंदर बीज या फिर गुठली होती है, उससे जो वाइन का टेस्ट है उस पर काफ़ी असर आता है। तो सात या आठवें दिन हमें इसको छान लेना चाहिए किसी फ्रूट से बना रहे तो। हाँ, अगर आप किसी जूस से बना रहे हो या ऐसी किसी चीज़ से बना रहे हो जिसके अंदर बीज या गुठली नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं भी छानेंगे तो भी काम चल जाएगा। जिन दोस्तों ने इस वीडियो का पहला पार्ट देखा है उन्हें पता ही होगा कि मैंने इसमें Irish moss और Pectic enzyme का इस्तेमाल किया था। इससे हमारी जो वाइन है उसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा और हमारी जो वाइन है वो बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाएगी। वाइन को मैंने छान लिया है और दोबारा से एयर टाइट करके फर्मेंटेशन के लिए रख दिया है। फर्मेंटेशन होते हुए आज नौवां दिन है। अब हमें इसे मिक्स नहीं करना है। हाँ, जो किचन रैप शीट ऊपर की तरफ फूल गई थी उसे मैं एक बार थोड़ा सा प्रेस करके कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल दूंगा और कुछ हमें करने की ज़रूरत नहीं है।
आज फर्मेंट होते हुए 10 दिन हो गए हैं वाइन को। अभी भी फर्मेंटेशन काफ़ी अच्छे से चल रही है। किचन रैप शीट अच्छे से ऊपर की तरफ फूली हुई है। कार्बन डाइऑक्साइड को हम हथेली की मदद से प्रेस करते हुए निकाल देंगे बाहर। अब इसे ज़्यादा कुछ छेड़खानी करने की हमें ज़रूरत नहीं है। अब 2-3 दिन में दोबारा से इस वाइन को देखेंगे। दोस्तों आज चौदहवां दिन है, फर्मेंटेशन वाइन के अंदर रुक चुकी है और ऊपर से वाइन क्लीन होनी चालू हो चुकी है। रूम की मैंने लाइट बंद की है और पीछे की तरफ फ़ोन मैंने रखा है। आप लाइटिंग देख सकते हैं, ऊपर बिल्कुल क्लियर है। ऊपर की तरफ आपको स्पष्ट लाइट दिखाई दे रही है, एकदम क्लियर। आप जैसे ही मैं नीचे की तरफ लेके आऊँगा तो इतनी क्लियर नहीं रहेगी, यानी कि नीचे की तरफ हेज है वाइन के अंदर, वो क्लियर नहीं हुई है। उसमें टाइम लगने वाला है 2 से 4 दिन का। और देखिए ऊपर की तरफ एक छोटी सी लेयर है, वो बिल्कुल पानी की तरह साफ नज़र आ रही है, वो बिल्कुल क्लीन है। जैसे ऊपर है वैसे ही पूरी की पूरी वाइन हमारी क्लीन हो जानी चाहिए। रूम की लाइट ऑन कर दी है, अभी क्लैरिटी नज़र नहीं आ रही, लेकिन 2-3 दिन के बाद क्लैरिटी अच्छे से नज़र आनी शुरू हो जाएगी। वीडियो के अंत में मैं आपको दिखाऊंगा, तो बने रहिएगा अंत तक इस वीडियो में। वाइन को रखे हुए 15 दिन हो चुके हैं, आज 16वां दिन है। इसकी क्लैरिटी आपको चेक कराऊंगा। फ़ोन अपना ये लिया है मैंने और इसको कंटेनर के पीछे ले जाऊंगा, ऊपर से नीचे का तक एक जैसा ही क्लियर विज़न है। आप फ़ोन के पीछे ऊपर टाइमिंग भी देख सकते हैं, आर पार एकदम क्लियर दिखाई दे रहा है। वाइन हमारी बिल्कुल क्लीन हो चुकी है। जैसा कि दोस्तों मैं बताता रहता हूँ, वाइन जब भी क्लीन हो जाए तभी वो पीने लायक होती है। वाइन क्लीन होने में 10 दिन ले, 15 दिन ले, 25 दिन ले, 3 महीने ले, वाइन जब क्लीन हो जाती है तभी पीने लायक हो जाती है। तो 21 दिन में 25 दिन के चक्कर में ना पड़िए, वाइन पहले भी क्लीन हो सकती है या उसे 6 महीने तक भी लग सकते हैं। कुल मिलाकर ये वाइन क्लीन है, पीने लायक है। तो इसमें से मैं एक बॉटल निकाल लूँगा और उसे टेस्ट करके इसका टेस्ट आपको बताऊंगा कि ये हमारी वाइन कैसी बनी है। यहाँ मैंने एक आधा लीटर की स्टेरिलाइज बोतल ली है और एक ड्रिप पाइप लिया है, उसी की मदद से वाइन को कंटेनर से मैं बाहर निकालूंगा, ऊपर ऊपर से निकालूंगा, नीचे की तरफ ईस्ट बैठी है। निकालना कैसे है, सेम उसी तरीके से जिस तरीके से कभी हम स्कूटर या बाइक की टैंकी से पेट्रोल निकालते थे। एक सिरा हमें कंटेनर के अंदर डाल देना है, दूसरे सिरे पे रुमाल लगाकर मुंह से अपनी तरफ खींच लेंगे और ये जो वाइन बॉटल है इसको नीचे की तरफ रखेंगे तो इस कंटेनर से पाइप के द्वारा वाइन बॉटल के अंदर आनी शुरू हो जाएगी और इसी तरीके से बॉटल को हम भर लेंगे। आप चाहे तो एक बॉटल या आप चाहे तो सारी वाइन एक ही बार में अलग-अलग बॉटल्स में निकाल सकते हैं। वाइन को बॉटल में मैंने निकाल लिया है। आप कलर और क्लैरिटी देख सकते हैं, कलर वाकई में बहुत ज़बरदस्त आया है और आप क्लैरिटी तो देख ही रहे हैं। दोस्तों एक और बात, आपने मेरी वीडियोस में बहुत कम देखा होगा कि मैं लोगों से अपील करता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक और शेयर कर दो। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। आपकी सपोर्ट मिलेगी तो मेरा हौसला भी बढ़ेगा।
तो दोस्तों वाइन को टेस्ट करने का टाइम आ गया है। अपनी rice wine को टेस्ट कर लेते हैं एक बार। कलर तो आपने देखा ही है कितना सुंदर आया है इसका। हाँ, अगर मैंने इसमें खांड ना यूज़ करके अगर इसमें वाइट शुगर यूज़ की होती, नॉर्मल चीनी, तो दोस्तों इसका कलर बिल्कुल पानी की जैसा आता, बिल्कुल पानी जैसे होती है। तो एक बार ट्राई करके देखते हैं इसका टेस्ट कैसा है, कैसी बनी है ये हमारी वाइन। दोस्तों ये थोड़ी सी कम स्ट्रॉन्ग बनी है। इसमें आपको पता ही है कि मैंने शुगर थोड़ी कम डाली थी, तकरीबन इसमें 9% के आसपास अल्कोहल होगा, उससे ज़्यादा इसमें अल्कोहल नहीं है। बाकी फिर भी अच्छी बनी है, 9% अल्कोहल भी कम नहीं होता। अगर हम अल्कोहल ज़्यादा बनाने की कोशिश करते हैं तो जो हमारी वाइन का टेस्ट है वो खो जाता है। तो बेहतर यही होगा 11-12% तक अल्कोहल परसेंट रहे हमारी वाइन में, वही ज़्यादा अच्छा है। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।